नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो बेहद ही खास है। दोस्तों, मैं इस वीडियो में एक बेहद ही ज़बरदस्त जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, कुदरत के असीमित खजाने में कई ऐसी बेहद महत्वपूर्ण जड़ी बूटियाँ हैं जो हमारे आसपास ही होती हैं, लेकिन दोस्तों हमारे पास उसकी जानकारी नहीं होती है, जिसके अभाव में हम उसे इग्नोर करते हैं, उससे फ़ायदा नहीं ले पाते हैं। देख लीजिए, जो जड़ी बूटी है ये घर के दरवाजे के बगल में ये देखिए घर है, दरवाज़ा इसके बगल में ही है। तो आपके आंगन में ये पाई जाती है, आपके घर के बगल में पाई जाती है, छतों पे जो दीवारें होती है ना उसमें भी यह पाई जाती है। दोस्तों, बड़ी ही दिव्य यह जड़ी बूटी है और बड़ी ही अद्भुत है। तो दोस्तों, ये जो जड़ी बूटी देख रहे हैं ना, ये प्रकृति का वरदान है, प्रकृति का यह उपहार है हमारे लिए। देख लीजिए, पहचान लीजिए इसको। यह है, इसको बोलते हैं लोनी घास, यानी कि इसका एक और नाम है कुल्फा घास के नाम से भी जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं इसके ज़बरदस्त, ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों, मैं बता रहा हूँ ना, इसके इतने बेहतरीन फ़ायदे आपको बताऊंगा, शायद आपको किसी ने बताया होगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और अगर वीडियो ज़रा सी भी अच्छा लगे ना दोस्तों तो एक लाइक ज़रूर कर देना। आप जब एक लाइक करते हैं ना तो मेरा मनोबल बढ़ जाता है और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करने लगता है। जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ, वीडियो को सही से देखा करें और इन्फॉर्मेशन सही से पूरी लें, क्योंकि दोस्तों मैं कहता हूँ कि जानकारी कभी भी नुकसान नहीं करती, चाहे जानकारी बुरी हो चाहे अच्छी हो। अगर अच्छी रहेगी तो आपके लिए लाभ करेगी और बुरी होगी तो आपको वह जानकारी आपके लिए और सजग, आपको सजग बनाएगी। तो इसीलिए जानकारी कभी भी ख़राब नहीं होती, कोई भी जानकारी बुरी और अच्छी नहीं होती है, जानकारी जानकारी होती है। इसलिए दोस्तों जानकारी बहुत ही ज़रूरी होती है। आप अपने स्वास्थ्य को बना के रख सकते हैं अगर जड़ी बूटी की जानकारी लेते हैं, आयुर्वेद की जानकारी लेते हैं। देख लीजिए तमाम तरीके की बीमारियां फैलती रहती हैं। आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको दवा देता रहता है, बीमारी आपकी जड़ से ख़त्म नहीं होती है। सबसे पहला काम करना चाहिए कि हम ऐसा काम करें कि हमें बीमारी हो ही ना, और अगर बीमारी हो भी जाए तो उसको सबसे पहले आपको जड़ी बूटियों के द्वारा, आयुर्वेद के द्वारा ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये जो वनस्पति देख रहे हैं ना, यह एक वरदान है हमारे लिए, बहुत सारी बीमारियों के दूर करती है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, एक चीज़ मैं बता दूं, आप पैसे दे करके कोई चीज़ खरीद के खाते हैं, कहते हैं कि हमारे पास पैसे नहीं सब्जी खरीदने के लिए। दोस्तों आप देखिए, अब आप अपने दरवाजे आप अपने दरवाजे के बाहर देखिए, ये आपको घास फ्री में मिल जाएगी। आप इसको खा करके, और जो पैसे दे करके जो आप खाते हैं ना, वह आपको उसमें केमिकल वाले खाद डाल करके, कीटनाशकों का प्रयोग करके वह जहर आप लेकर के आते हैं। ऑर्गेनिक शुद्ध रूप से प्रकृति का ऑर्गेनिक, समझ रहे हैं ना, आजकल ऑर्गेनिक खेती की जाती है और उसके दाम बहुत ज़्यादा होते हैं, बड़े बड़े लोग उसको खा रहे हैं। तो आपको यह ऑर्गेनिक जो जड़ी बूटी देख रहे हैं ना, साग बिल्कुल फ्री में मिलेगा और इसका प्रयोग करके आप बहुत सारी खतरनाक से खतरनाक बीमारियों से बच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा बात न करते हुए जल्दी से इसके फ़ायदे के बारे में मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, इसके ढेर सारे नाम हैं, लोड़ासा भी कहते हैं। आपके क्षेत्र में हो सकता है किसी और नाम से जाना जाता होगा, तो कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कि इसको किस नाम से जाना जाता है। अगर आप कमेंट करके ये बताते हैं ना कि इसको किस नाम से जाना जाता है, तो दूसरे जो लोग होते हैं ना, अगर मैंने इसका नाम कुछ और बताया वो नहीं समझ पाते हैं। जब आप कमेंट करते हैं और कमेंट को पढ़ करके लोग इसको आसानी से समझ लेते हैं और जान लेते हैं और इसकी पहचान कर लेते हैं। जैसा मैंने बताया दोस्तों, इसका साग बना के खाया जाता है और औषधि गुणों से भरपूर होता है। इसका स्वाद जो होता है वो खट्टी मीठी होता है और यह आ, इसका जो नेचर होता है ना वो सामान्य होता है, न गर्म होता है न ठंडा होता है। तो इसको कभी भी खाया जा सकता है, किसी भी मौसम में खाया जा सकता है और किसी भी प्रवृत्ति के लोग इसको खा सकते हैं। दोस्तों, यह कफ पित्त को दूर करती है, पाचन शक्ति को बढ़ाती है, यह वातकारक होती है, पेशाब के अनेक रोगों को दूर करती है, यह पेशाब में हो रही जलन को मिटाती है और भोजन के प्रति जो अरुचि होती है, अरुचि का मतलब ध्यान से समझ लीजिए, भूख तो लगती है लेकिन खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, तो इसको बोलते हैं भोजन में अरुचि का होना। तो जो अरुचि यानी कि भोजन में रुचि नहीं हो रही है तो उसको यह दूर करती है, यानी कि आपके जो भोजन के प्रति जो रुचि बढ़ाती है। और यह बवासीर में, पीलिया में और मधुमेह में और पथरी जैसे रोगों में काफ़ी फ़ायदा देती है। अगर आप डेली इसके पत्तों का साग बना के खाते हैं तो पेट से जुड़ी तमाम प्रकार की जितनी भी बीमारियां हैं वह ठीक हो जाती है। इवन कि अगर कब्ज कहते हैं ना कि भयंकर से भयंकर जो बीमारियों का जो जड़ होता है वह होता है कब्ज। अगर आपको कब्ज है ना तो सबसे पहले कब्ज का इलाज करिए, इसके बाद किसी और बीमारी का इलाज करिए। तो मैं आपको बता दूं कि कम से कम 90% लोगों को कब्ज की बीमारी होती है और वो बीमारियों की 100 बीमारियों की जननी होती है। तो इसलिए ध्यान से सुनिए, यह जो कुल्फा घास आप देख रहे हैं यह कब्ज की बिल्कुल एक पैसा आपको नहीं खर्च करना है और कब्ज की सबसे रामबाण औषधि है। इसको पहचान कर लीजिए और जान लीजिए, देख लीजिए। दोस्तों, इस पौधे में एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है।
यह अनेक प्रकार की जो स्किन की प्रॉब्लम होती है, जो त्वचा रोग होते हैं, उनसे बचा के रखता है, उनसे हमें छुटकारा दिलाता है। इस घास के अगर दो तीन पत्ते रोज़ाना खाते हैं चबा चबा कर भी ना तो आपके शरीर से संपूर्ण रोगों का नाश कर देती है। अगर आप इसके पत्तों का ताज़ा रस निकाल करके त्वचा और घाव पे लगाते हैं तो वह जल्दी ही घाव जल्दी भर जाते हैं और त्वचा रोग ठीक हो जाते हैं। इस पौधे की तीन चार पत्तियाँ रोज़ सुबह खाली पेट चबाने मात्र से ही आपका जो हाई BP है ना, वह कंट्रोल में रहता है। आप चाहे तो इसे सलाद के रूप में भी खा सकते हैं, सब्जी के रूप में तो खा ही सकते हैं। शरीर, यह शरीर के रक्त प्रवाह को बढ़ाती है, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन को तेज करती है। इससे आपके शरीर में ताकत आती है और शरीर और जो शरीर की जो स्फूर्ति बढ़ जाती है और आपके अंदर जो थकान होती है वह दूर होती है। दोस्तों, यह पथरी जैसे भयानक रोगों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके पत्तों का क्वाथ बनाना है, काढ़ा बनाना है और उसको 20 से 25 एमएल जब का, काढ़ा तैयार हो जाए तो उसको पिएँ, दिन में तीन चार बार पिएँ। आपकी पथरी को धीरे धीरे गला करके पेशाब के रास्ते बाहर निकाल देगी। दोस्तों, वज़न घटाने की रामबाण औषधि, अगर आप अपना वज़न तेज़ी से घटाना चाहते हैं तो ना कुल्फा के बीज को गुनगुने पानी के साथ सेवन करना। इसमें बीज आते हैं, इनके जो पीले पीले फूल होते हैं ना, उसके जब अंदर फल लगते हैं और छोटे छोटे सरसों भी से भी छोटे छोटे इसके काले काले बीज निकलते हैं। तो इसके बीजों का कम से कम आप 10 ग्राम की मात्रा में अगर बीज आप सेवन करते हैं गुनगुने पानी के साथ तो आपका वज़न तेज़ी से घटता है। पेशाब की समस्या हो, जलन बहुत ज़्यादा होता है तो इसके पत्तों को चबा करके, चार पांच पत्तों को चबाकर दिन में तीन चार बार खाइए, पेशाब की जलन ठीक हो जाएगी और जड़ से ठीक हो जाएगी अगर आपने दस पंद्रह दिन इस तरह से कर लिया तो। ज़्यादातर दोस्तों मैं एक चीज़ आपको बिल्कुल आसान तरीका बता रहा हूँ, इसका सेवन ना आप ऐसे कर लीजिए, सोचेंगे सब्जी बनाना है, करना वो करना, अगर नहीं बना पा रहे हैं जाइए कम से कम चार पाँच पत्ते लीजिए, सुबह खाली पेट खा जाइए, पूरा का पूरा इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। सिर्फ आप इसके पत्ते खा लीजिए। वजन घटाना है तो इसके बीज का सेवन करना है जैसे मैंने बताया है। बाकी जैसे पेट की प्रॉब्लम हो गई, सर दर्द की प्रॉब्लम हो गई, स्किन की प्रॉब्लम हो गई, हाई BP हो गया, शुगर हो गया, आ, शुगर हो गया, ये जो तमाम तरीके की सर दर्द, बदन दर्द और एक चीज़ और जो युवाओं की बहुत ही बड़ी समस्या है दोस्तों, वह होती है कि उनको वीकनेस रहती है, कमजोरी रहती है। कौन सी कमजोरी आप समझ रहे हैं, धातु की प्रॉब्लम हो जाती है, शीघ्रपतन की समस्या हो जाती है। उसको दूर करने के लिए इसके बीजों का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे मैंने बताया कि वजन भी तो कम करता है इसके बीज, और इसकी अगर बीज का सेवन करते हैं, इसके 10 ग्राम बीज इसके ले लीजिए और 5 ग्राम की मात्रा में अश्वगंधा ले लीजिए, 5 ग्राम की मात्रा में सफ़ेद मूसली, इन तीनों का प्रयोग करके और 5 ग्राम की मात्रा में कौंच के बीज ले लीजिए दोस्तों, चारों का एक साथ प्रयोग करेंगे, आपकी धातु रोग की समस्या, शीघ्रपतन की समस्या जड़ से समाप्त हो जाएगी। मैं बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा बता रहा हूँ, अगर आप एक महीने तक करके देख लीजिए, आपकी यह समस्या जड़ से ख़त्म नहीं हो जाएगी तो आप मुझे बताना।
दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन औषधि है, बहुत ही ज़बरदस्त इसके फ़ायदे हैं। तो जिस तरह से मैंने बताया, इसका सेवन करके आप फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों, मैं बार बार कहता हूँ कि आपको जानकारी ज़रूर होनी चाहिए, ज़रूर आयुर्वेद के बारे में आपके आसपास जो जड़ी बूटियाँ आप देखते हैं उसके बारे में सही से जानकारी होनी चाहिए, ताकि आप उसका फ़ायदा लेकर के अपने जीवन को सुखमय बना सकें। आप पैसे कमाइए, उस पैसे को खुशियों में खर्च करिए, न कि दवाओं में खर्च करिए, ठीक है ना। तो जानकारी, इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। ओके दोस्तों, मिलते हैं दूसरी नई जानकारी के साथ। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, हंसते रहें, मस्त रहें। जय हिंद दोस्तों।